हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप सब लोग अच्छे होंगे। मैं और मेरी फैमिली भी बहुत अच्छे हैं। और अभी है शाम के पाँच या छः के अराउंड बज रहा है, शाम का टाइम है और आज दिन है शुक्रवार का। और चाय और गर्मा गर्म पकौड़ियाँ बन रही हैं गोभी और कैबेज की। और यहाँ पे मैं गोभी की पकौड़ी अभी फ्राई कर रही हूँ। और जैसे कि आप सब लोग जानते हैं कि Holi का समय चल रहा है और Holi की तैयारियाँ भी और साफ़ Safai सारा कुछ स्टार्ट हो गया है सभी के घरों में। तो मैंने भी थोड़ा बहुत सफाई की है और मुझे ऐसा लग रहा था ना कि थोड़ा सा जल्दी से स्नैक वगैरह खा के और इसके बाद फिर से अपने काम में लग जाएंगे, क्योंकि हमारे यहाँ अभी वेजिटेबल्स की शॉपिंग हुई है और उनको अभी अच्छी तरीके से रखना है और फ्रिज भी मेरा बहुत गंदा हो रखा है। तो आज मेरे इस ब्लॉग में आप वही देखने वाले हैं मेरा fridge fridge organisation कैसा है। और आप लोग जानते हैं मैं मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग करती हूँ, तो वैसा ही रहेगा। और यहाँ पे जो सारी ग्रोसरी ग्रोसरी क्या और जैसे कि मैंने आपको बताया है कि मैं सारा कुछ टोकरियों में निकाल कर रख लूँगी और जो भी जो भी सब्जियाँ आई हैं मेरे घर में उनको सब एक तरह से निकाल के रख लेंगे और इसके बाद इनको चलेंगे धोने की प्रोसेस में। तो आप लोग देख सकते हैं क्या क्या वेजिटेबल्स और फ्रूट वगैरह में आए हैं हमारे यहाँ। टमाटर हैं, नींबू हैं और खीरा ककड़ी है और सेब वगैरह भी है, सारा कुछ है। जो जो मेरी ज़रूरत की चीज़ें हैं मैं वही मंगाती हूँ जो कि मुझे यूज करनी होती हैं। और हाँ, पाँच छः दिन की सब्जियाँ मेरे यहाँ इकट्ठी आती हैं। और इसी के साथ साथ जो ये पॉली बैग आते हैं ना, सब्जियाँ जिनमें आती हैं, उनको भी हम लोग एक साइड में रख लेंगे। और ये पॉली बैग हैं, इनको धुलने के बाद कोई भी चीज़ बांध के रख सकते हैं, इनका यूज अच्छी तरीके से हो सकता है। और जो सारी सब्जियां हैं उनको समेट लेंगे हम फटाफट। और आप लोग कमेंट बॉक्स में ये ज़रूर बताइएगा कि आप लोगों के यहाँ Holi ki Safai स्टार्ट हो गई है या नहीं, आप लोग क्या-क्या कर रहे हैं इतने समय। और बस इसी के बाद और इसी के बाद सारी सब्जियां और जितने फल वगैरह आए हैं ना उनको धुल लेंगे। और इतना मानो ना इतना डस्ट होता है बाहर से, तो सारी सब्जियां और फल जो भी होते हैं ना वो तो लगते हैं कि बिल्कुल क्लीन लग रहे हैं। अभी आपको मैं दिखाऊंगी कि कितना सारा डस्ट निकलता है। ये जो पानी है ना वो बिल्कुल ही गंदा हो जाएगा। इसीलिए आप लोग ना एक टब वगैरह ले के और उसमें पानी भर के उसमें थोड़ा सा विनेगर और नमक डाल के भी ये सारी सब्जियों को धुल सकते हैं। मैं तो बिल्कुल सिंपल पानी से ही धुल रही हूँ। और आप लोगों की सब्जियों में अगर ज़्यादा डस्ट दिख रही है तो आप लोग ऐसा भी कर सकते हैं और उससे ना सारे बैक्टीरिया वगैरह जो भी होते हैं ना वो बिल्कुल मर जाते हैं और ख़त्म हो जाते हैं एकदम और बिल्कुल सेव हो जाती हैं। और फल वगैरह आप लोग ज़रूर क्लीन करिएगा, क्योंकि अगर आपके घर में छोटे बच्चे हैं तो ऐसे ना खा लें। इसके लिए आप लोगों को उनके बैक्टीरिया हटाना बहुत ज़रूरी है। और क्योंकि ना पचासों हाथ लग के ये सब्ज़ियाँ शहर तक पहुँचती हैं और फ्रेश नहीं है, होती हैं ये इनमें, इनको आने में दो से तीन दिन भी लग सक, सकते हैं। और ये देखिए यहाँ पे मेरे जितनी भी सब्ज़ियाँ, करेला वगैरह सारी चीज़ें हैं, वो मैं अच्छे तरीके से क्लीन कर लूँगी और इनको अच्छे से सुखा के मैं फ्रिज में रखूँगी ताकि इनमें कोई मॉइस्चर ना बचे, क्योंकि मॉइस्चर रह जाता है तो सब्ज़ियाँ एक से दो दिन भी नहीं चलती हैं, बहुत सी गलने लगती हैं वो सब्ज़ियाँ। और बस यहाँ पे मैंने सारा कुछ धो लिया है और जो भी कुछ बचा है उनको भी धो लूँगी। और क्या कहते हैं, अदरक वगैरह है तो अदरक वगैरह को भी ना अच्छे तरीके से साफ़ करना चाहिए, क्योंकि अदरक में ना जो गांठें होती हैं उसमें बहुत सारी मिट्टी जमी होती है, उसको दो या तीन पानी से ज़रूर धुलिएगा। और अगर एक ब्रश भी आता है छोटा सा क्लीन करने के लिए, जो छोटे बच्चों का निप्पल वगैरह साफ़ करने के लिए बिल्कुल छोटा सा ब्रश आता है ना, उसको उसको आप रख सकते हैं, उससे क्लीन कर सकते हैं। वैसे ज़्यादा गंदगी नहीं थी मेरे अदरक में, इसलिए मैंने ऐसे धुला है। और यहाँ पे ये देखिए सारी सब्ज़ियाँ धुल के बिल्कुल मैंने रख दी हैं कि ताकि ये थोड़ा निथर जाएँ। आप लोगों की भाषा में बता देती हूँ कि इनका पानी सूख जाए। और इसके बाद हम चलेंगे फ्रिज के पास और देखेंगे वो गंदी है या नहीं। ये देखिए इसमें थोड़ा सा कूड़ा कबाड़ा हो रखा है। और ये देखिए इसमें से थोड़े दाग धब्बे भी हैं कि कोई फल फ्रूट आकर ऐसे मॉइस्चर अपना छोड़ देता है तो वो ऐसे धब्बे पड़ जाते हैं। दूर से तो बिल्कुल दिखाई नहीं देते हैं, पर नंगीत से नज़दीक से बहुत अच्छे तरीके से साफ़ नज़र आते हैं वो सब धब्बे। और बस मैं क्या करूँगी ना, इनको ऐसे एक कपड़ा टॉयल ले लूँगी और उसको ना हल्का सा गीला कर लूँगी और बस उसी से मैं बिल्कुल पोंछ दूँगी और बिल्कुल साफ़ हो जाता है। अगर अगर हफ़्ते में आप लोग एक बार भी ना अपना फ्रिज ऐसे पोंछ देते हैं ना तो वो बिल्कुल क्लीन रहता है, कोई गंदगी नहीं होती है उसमें, बिल्कुल साफ़ रहता है। और बस इसके बाद आप अपना सामान सेट कर सकते हैं। और हाँ, महीने में एक बार आप लोग इसको डीप क्लीन भी कर सकते हैं, बिल्कुल सारा सामान हटा के, पूरा शीशे वगैरह हटा के, रैक वगैरह आप लोग उसको क्लीन कर सकते हैं, जिससे गंदगी ना रहे। और हाँ, किसी किसी के फ्रिज में ऐसा भी होता है ना कि कोई चीज़ खुली छोड़ दो तो उसमें पूरी महक आ जाती है उस चीज़ की। जैसे दही हुआ या प्याज वगैरह कभी कुछ रख दिया, प्याज की बनी सब्ज़ी वगैरह रख दी तो उसी की खुशबू आने लगती है। तो खुशबू ना आए इसके लिए आप लोग हमेशा चीज़ ढक के रखिए। और आ भी रही है ना तो एक नींबू आधा काट लीजिए और उसको रख सकते हैं आप लोग। मौसमी के छिलके रख सकते हैं आप लोग, उससे महक अच्छी आती है और सारे बैक्टीरिया जो होते हैं फ्रिज के अंदर वो सारे निकल जाते हैं।
और यहाँ पे मैं अपना जो भी सामान लगाया है, धुला था मैंने, उसको मैं अभी सेट कर दूँगी जो जहाँ पे आएगा। और फ्रिज मेरा छोटा है, बहुत बड़ा नहीं है। और बस उसी हिसाब से मैं सेट करूँगी मार्केट में। और ऑनलाइन शॉप पे ऐसी बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशन आइटम होते हैं जिससे आप लोग अपना fridge ऑर्गेनाइज़ कर सकते हैं। ये तो मैंने लोकल मार्केट से डलिया वगैरह ले रखी हैं, बस उसी में सेट करके मैं सामान रख देती हूँ, क्योंकि हम दो ही जन हैं और दो जनों के उसमें जितना सामान यूज़ होता है वो मैं ऐसे ही रख लेती हूँ। अगर ज़्यादा स्पेस चाहिए तो आप लोग वो ले सकते हैं। रैक भी आती हैं fridge organisation करने के लिए। और ये देखिए इनमें बर्फ़ भी जमने लगी थी, इतना तेज़ था मेरा फ्रिज। और बस मैंने कुछ बहुत सामान थी वो मैंने ऐसे सेट करके रख दिया है। और हाँ, पानी मैं अभी नहीं लगाती हूँ फ्रिज में क्योंकि अभी तो ठंडी का मौसम है। और बस इसके बाद मैं आ जाऊँगी धनिया, और धनिया पत्ती को भी मैं साफ़ कर लूँगी। और धनिया मैं कभी धो के नहीं रखती हूँ, इसको साफ़ करके अच्छे तरीके से झाड़ के और एक पॉलीथीन में भर के वैसे ही रख देती हूँ। अगर आप लोगों ने धुल के रखना चाहते हैं धनिया पत्ती को तो बस उसको सुखा के और एक अच्छे से टॉवल में, जैसे फेस टॉवल वगैरह होता है या कॉटन का कपड़ा ले लीजिए, बस उसमें आप लोग इसको लपेट करके रख सकते हैं जिससे मॉइस्चर बने ना। अगर मॉइस्चर नहीं रहेगा धनिया पत्ती में तो वो जल्दी ख़राब नहीं होगी। बस इसीलिए ऐसे इसको मैं साफ़ करके तुरंत के तुरंत धर दूँगी, क्योंकि अगर एक दो भी पत्तियाँ सड़ी रहती हैं ना तो वो पूरी धनिया को सड़ा देती हैं। और काम करते करते बस ऐसे ही थकावट हो गई थोड़ी, और मेरा बेटा भी आ गया मेरे पास में, तो वो भी बहुत हाय बाय आप लोगों से कर रहा है। मैंने वॉइस ओवर किया है और मैंने रियल आवाज़ थी वो मैंने कट कर दी है, म्यूट पे लगा दिया है, क्योंकि ऐसा हुआ ना कि वो बहुत सारी बातें ऐसा बोल रहा था ना कि समझ में नहीं आ रहा था, तो मैंने वॉइस ओवर कर दिया है। और वैसे मैं बता दूं आपको बोलना क्या चाह रहा था, वैसे वो बाय बाय बोलना चाह रहा था। ये देखिए उसने हाथ से भी किया बाय बाय। और होता है ना कि काम करते करते अगर आप थक जाते हैं और छोटा बच्चा होता है ना तो थोड़ी थोड़ी देर उसके पास रहने से ना बिल्कुल मूड फ्रेश हो जाता है। ये देखिए। और इसके बाद हो गया है शाम का टाइम बिल्कुल ही, और मैंने सोचा ना कि करेले ख़राब ना हो जाएं, इसके लिए मैं भरवा करेले भी बनाऊंगी। और जो करेले के छिलके निकलते हैं ना उनकी बहुत ही बेहतरीन भुजिया बनती है, वो भी मैं बनाऊंगी। और दोनों चीज़ बना के शाम को ही रख देंगे, क्योंकि ऐसा होता है ना कि अगर चीज़ थोड़ी भी ख़राब हो रही होती है तो उसको ना प्रिजर्व करने का एक ही तरीका है कि उसको बना के रखा जाए, ताकि वो दो से तीन दिन तक चल सके। और बस यहाँ पे ये देखिए मैंने आपको वही करेले का छिकल छिलका दिखाने की कोशिश की है। और बस इसमें कुछ नहीं, बस प्याज और हल्का सा उसका तड़का मगरैल का देते हैं। मगरैल बता दूं मैं कलौंजी को भी बोलते हैं और कहीं-कहीं काला जीरा भी बोलते हैं। और आज के लिए बस इतना ही, और बनाए रखिएगा अपना प्यार। धन्यवाद।